कि अभी जो पुत्र से पैदा होने वाले थे दिती को प्रदा से लिया था तो हम ने देखा था कि और उसके आंगे कि जो कथा है कि उस कथा के बारे में अभी आधानों सब्सक्राइब कि अभी आधानों पहले पातना सालू करते हैं ओम अग्यांति मेरंदस्य ज्ञानां जनां सलाक्या चक्छरोन मिलतम एना तसमे श्री गुरुवे नम्हा श्री चैतन्नमनों विष्टम स्तापतमे नवुतरे श्रमुपदा मैयं दातिसा पदांतिकं वंदे हम श्री गुरु हो श्री उता पंदकमलं श्री गुरुवेष्ण वांस्या श्री उपं सागर जातां सागना रगनाताम इतंतं सधीवं साद्वेतं साबदूतं परिजना सहितं कृष्ण चैतन्य देवं शी राधा कृष्ण पादान सागना ररता शी विश्रा काम रतामसा नमा हूं विश्म पादाये कृष्ण पेश्वाय बुटले शीमते भक्ति वेदानता स्वाम नितिया नामने शी नमस्ते साथब्से आफ़े गोडवाने पर्चारने निविश्य शार्श वन्यवादी पासात देसतारने वांचाकल पदरूब शाकर पासिंदू एवचापधिता नाम पावने भुश्मेपु नवनमा नमो महावदनाया कृष्णा प्रेम प्रदायते कृष्णाया कृष्णा चाटन्या नामने गौर्ट से नमा आच्छा करुना सिंभु दीन बुनु जत्पते गौपसा गौपया कंता रादा खंते अमुसिते सब्सकान जन गौरांगी सीरादे विन्दा वने सोरी विस्भानु सुते देवी प्रनवाम यही प्रिये और शीवासा दिप्वार बखतु रिंदर प्रें किस्टना किष्णा किस्टना रें हरे राम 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 रहें और एक उसके ऑंगे की जो कफा है उसके और माद हम लोगा तर्सा करेंगे कि आंगे क्या क्या होता है इसके बाद अब अब नहीं लगता है इस ब्रह्माजी कथा के बारे ना बता जाता है कि कैसे जो चत्रस कुमार है ब्रह्माजी के जो पुत्र है कि वह कैसे व्यकुंड की ओर जाते हैं हम स्रीमत भावतम के पंद्रह नम्म चप्टर में देखते हैं कि हम लोग उस कथा के बारे में चर्चा करेंगे तो वर्सों तक कि अपने गर्व को रोक के रखा बच्चों को पैदा नहीं किया क्योंकि दिती को मालूम था कि मेरे गर्व से हिरनका सिपू और हिन्नाच पैदा होने वाले हैं जो भी सारे देवताओं को संतप्त करेंगे और फिर भगवान उनको आवद्द करने के लिए आना पड़ेगा भगवान ही परेसान होंगे कि दिती अपने गर्व को सौ वर्सों तक रोख के रखती है कि उसकी वज़े से क्या होता है कि हिरनका स्पू अभी पैदा नहीं हुए थे अपनी माता के गर्व में ही थे थृष हया उनके प्रभाव से सह अन्दकार छाने लगता है जाने निदकार के लुँथ सारे देवतागाटाघ्रमाजी के पास जाते है और ब्रहमाजी प्रातना करता है कि ब्रहमाजी पता यह किया हुआ है इस कारण से सारी दितोसां में अंदकार छाया हुए है कि आप तो काल की पर हैं तो यह जान नहीं सकते हैं तो ब्रहमा जी के पास बहुत सारी सकती है क्यों यह अंदिकार है आप जानते हैं अर्व्यक्ति क्या सोचता है आप उसके मंगों पढ़ सकते सकति आपके पास किस काराण से कौन सीगे हैं यह भी आप जानते हैं याव जानते हैं वो किर्प्या करके बताएं कि अंदकार किस कारण साय हुआ है आप विज्ञान वी रहें हर चीज का आपने सक्षातकार भी किया अब आपको नहीं है विज्ञान भी आपको है कि तो करके अपने विज्ञान के माध्यम से बताइए क्या कारण है यह अंदकार काँ कि कारण को समझना चाहते हैं इस पर से बर्माजी टारिफ करते हैं को पर कहते हैं कि सार lot yeah yeah जीवों के सरीड़ा आपने सेजन किया है पन्की आपके लोग अपने इंद्रीओं पर काबू प्राप्त करते हैं कि आपके उनको आपके क्रपा मिले अब तो इसलिए आप विदों ग्रादेने वाले हैं हम सब आप संबाद करते हैं कि बताइए लोग को फोड़ा सथ ग्यान था कि इसे लिए प्रिपया करके समस्या का समाधान किया है वो पता नहीं है इसलिए कृप्या करके समस्या का समाधान कीजिए और जब ब्रह्मा जी ऐसा सुनते हैं तब ब्रह्मा जी क्या करते हैं अब हिरनाकस कौन है उनका इंट्रॉडक्शन देने के लिए वो उनकी कथा सुनाते हैं हिरनाकस पूर हिन्यक्स आये कहां से अफिर बताते हैं जैसे आप लोग देख रहे हैं कि दमाजी कहते हैं कि मेरे चार पुत्र है सब्सक्राइब पहले देखा था कि सबसे पहले ब्रह्मा जी ने अपने मंद से उनको प्रकट किया लेकर विवहा करने से मना कर दिया और ब्रमा जी पुरोध हता है और भ्रकटी की मद्द से भूत उत्पन होते हैं तो वह दो जो चत्तुसकुमार है मेरे चार पुत्र हैं यह जहां चाहे हैं वहां जा सकते हैं पूरे आधात्मिक जगत में बिना किसी काराण वर्स ऐसे ही घूंते रहते हैं विसरन करते रहते हैं तो यह से घूंते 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 एक बार वो लोग व्यकुंट लोग पहुंच गए वह व्यकुंट लोग इसको बोलते हैं सर्व लोग के नमस्कृतम सभी लोग उस व्यकुंट का सम्मान करते हैं हूँ कि अप्रों क्या करते हैं सब्सक्राइब कर जो यूथ यूथ कि पूरस्लोग है अ कि अभाए देते हैं कि अजय तरह साथ है पिल वसंति यत्र पूर्जहा सर्वे वैकॉंट मूर्ट यह अनिमित तेना धर्मेना राधयन हरें तो तीन चीज़ा उनके बारे बताए गई है जो हम यह देखते हैं पहला क्या है वैकुंत मूर्ट यह वो गैसी देखते हैं जैसे भगवान किसके जैसे हैं इसने प्रावड घंस्याम हम तो जैसे बारस के मौसम में जो दिखता है भगवान का भी वैसा ही रंगी कि अचब्च जितने भी हम आदो ні है सबका रूप दिखते हैं अब देखते जैसा में दिखा रहा है लोग बिख उस है गहरे मिले रंस दिखते हैं है थांदी साही स्षया हांथ है है और पुरुष के वहाँ पर चार हांत होते हैं कि इसको बोलते हैं सारुप्ट्प्या सारुप्ट्ट्प्ट्प उनका रोप इसके जैसा होता है फज़से ही होता है तो उसमें मुक्ति यामी जब 30 संसास मुथ तो कि या度ता लोगों पता नहीं है कि से ब्रह्म निकल रही है इसमें लोग लीन होने का प्रयास करते हैं आपने सुना होगा ब्रह्म लीन होने की इक्षा करते हैं उनको बोलते हैं को नरकि समय समझते हैं क्वहाँ पर भगवान की सेवा करने का मौका नहीं रूप में पसोपप्षी के रूप में मनुषकरूत में किसी रूप में रह सकते हैं कि पूर अगले मुक्ति होती है कि वह सारिष्टी सारिष्टी के मतलब क्या है कि ऐसा भगवान का यस है भगवान का धन है भगवान अपने जैसा धन अनलों को भी देते हैं भगवान अपने अपने वह नतों के साथ बाठती हैं उस मुक्ति को बोलते हैं सारिष्टी भगवान में रहते हैं वह विमान में सबके पास मिमानें तो सारिष्टी गुट रूप्य है तो जो व्सेश्ज करते हैं उनका रूप वैसे व्वाण का रूप्य इसमें सबसे स्ट्री कहला तो वह सामीप्य है कि मतलब भवान के अंतरंग पार्षद बनना तो वेकुंट में बहुन सारे लोग रहते हैं सबको भगवान के उतने करीब जाने का मौका नहीं मिलता है जिसे हम देख चाथ हैं कि यहां पर पॉइंटर देखा रहा हूं यहां पे हैं सारी लेडीज हैं लेकिन तो इसको बहुत हैं सामीप्य पांसर के मुट्टी होती है उसमें से जो सायुज्य है वो भक्त नहीं चाहते है प्रोफिंग यहां पर भगवान की सेवा करने का मौका नहीं मिलता है वागी चार मां भगवान की सेवा कर सकते है अब वेकुंत मूर्टे यह अनिमित्ते न निमित्ते न अर्थाच अब उनके अंदर पिंद्री तृप्ति की भावना नहीं है पूरे जगात का एस्वार उनके अंदर है पर उसके भोगने की इक्षा उनके अंदर नहीं है कि यह इसलिए नहीं को उन्चा स्वाद मिल रहा है कौन सा स्वाद को अगला दिया हुए धर्मे नारायान ना धायान हरिम भगवान की सेवा का स्वाद मिल रहा है क dues व्यक्टी वभगवान की सेवा मिल जाती है और सका आस्वादन करने का मुका मिलता है मैं उसक्व इस संसार का एस्वर अच्छा नहीं लगता है कि उससे कि झाकर गवाशियों का क्या है है कि उनका रूप है यह उनकी भावना है उनको आनंद जीसमें आता है इंद्रियों को तुर्प्त करने में आनंद नहीं आता है लोग ऐसे है आदमी ऐसे है और वेकॉंट के जो भगवान है उनके बारे में अगले स्वोपमत आगे यत्र चाद्या पुमानास्ते भगवान सब्द गोशा रहा सत्तौं विश्टब्व विर्जम स्वानाम नौम देयन विसाह उनके वारे मताता है यत्र चाद्या पुमानास्ते मतलब वो कौन है वो आधी पुरस है जो भगवान है जिसे कई बार तो उस लोग पुपा से पूंशा करते थे भगवान की क्या परिवासा है तो पुपात बोलते थे आपके कोई पिताजी है बोले हाँ उनके कोई पिताजी है हाँ तो जिसके कोई पिताजी नहीं है जो सबके पिताजी है वो क्यों है वो भगवान है यह भगवान की परिवास है इसलिए क्या लेगा चाद्या पुमान लेकिन भगवान को समझ कैसे सकते हैं भगवान सब्द गोचरहा सब्द मतलब है वेद वेदों की वानी से हम भगवान को समझ सकते हैं और सब्सक्राइब विश्टब्वेबर इस वो जो भगवान है तो वह सुद्ध सब्सक्राइब सब्सक्राइब संसार में रदेंगोर तमगोर से अब बन्दे रहते हैं है वह मिंपार्च वहां इस व्यारी तो सांती की अनुदि वीटिए है समझ में आता है के उचीत कहा है वहागत करने का मन करता है तुम पड़े रहते हैं तो कंसार में तिर्फटी कि लेकिन वेकुंट जगत के प्राणी और भगवान तो तीन गुणों से बंदें नहीं है और स्वाना नो मेडेयान विसहार उन्हें कार क्या है यह देखना कि भक्त लोग भक्ति में प्रगिति कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं कि इस वे उनका में काम है तो भक्तों के प्रगिति कि बारे में सोचते रहते हैं प्लैन करते रहते हैं यह लोग कभवान के नहीं कर रहे सकते हैं कि इस संसार में इतना प्रयास करते हैं कि अर्चन करने का रूपवान बनने का क्या सुन्दर दिखाए पड़े हमेशा कभी मरे ना कभी भूड़े ना हो कभी कुछ भीमारी ना हो यह एक्षाएं कहां से आ रही है प्राणी यहां पर आदमी हैं सब बहुत सुंदर हैं देखने में बहुत सक्तिसालिंजायु रोव नहीं होता है इंको विल्एं नहीं होता है कभी मरते नहीं है उसकर है यह सारी की सारी छीजे व्यकूंट वासिउंगे पास है जो इस जगत में नहीं है कि भगवान का विवरन है कि अगला विवरन जो है वहां के वनों का है कि उसका स्लों के इस तरह से यत्र नैस्रयसम नामा वनम कामद भेर्दुमे सर्वत्रु स्रीभिर विब्राजत के वल्यम इवे मूर्तिमत इस अंसार में हम देखेंगे जो वन होते हैं अब यहां गुसाला में रहते हैं जब लोग कुछ समय के लिए आते हैं बड़ी खुश रहते हैं लेकिन जैसे रात कशन होता है तो कर लोगी कुछ कीड़े आने लगते हैं तो दिन पहले आब बहुत पानी भर गया था तो रहना मुस्किल हो जाता है कि कभी मच्चर आ जाते हैं इसमें एक हरावारा कीड़ा आता है उत्तरे से जो साधारन वन हैं संसार में देखने हो करने के लिए वन में जाते लूए करने के वन में घृत्ति हुए को सहन करने को तपस्थette सब्सक्राइब करने वाले अच्छा करने वाले अच्छा करने वाले वहां पूसाप नहीं काटेंगे किसी समय तरही परिशानी नहीं करेंगे कि वन्हों में कई बार नों के जो मिटी होती है अश्र्धियों कि भरों के लिए तो बड़कर है तो बड़ा पर दूसरा बाद कहले काम दुगयर दुमें वाहरे दराख्षियां उनके बोलते हैं कल पर लिक्स या फिर अकल प्रक्षी कहता है वह कौन से वरक्ष है वह वरक्ष हैं जो आपकी सारी इक्साओं को पूरा करने में सक्षन है ज़िए कि संसार में जो पेड़ हैं वह वहीं फल देते हैं जिसके पेड़ होते हैं अकर नीम का पेड़ हैं तो नीम का फल देगा आम का फल नहीं लेगा और जब उसके फल का मोसम आएगा तभी फल देगा जैसे आम का पेड़ा है गर्में के मोसम में आपको कच्छा मिले गा और जी बारस होने लगती है लूप पढ़ने लगता है तो आम नहीं मिलेगा लेकर इन व्रक्षों में हर समय लगते हैं और जिस चीज का फल चाहिए वैसा फल मिल जाते आपको नीम के पेड़ में आमका पेड़ चाहिए और भागवान संचार में आते हैं तो ऐसे लीला भी करते हैं जब नित्यान को आये थे गर में पानी हाटी में जो कि करता के पास नहीं करते हैं कि दमनक फूल की माला चीए दमनक की माला चीए तो यहां तो कदम का मौसम नहीं और कदम के जो फल हैं जो पुस्प हैं बंगल में भी हैं पर उसने दिखते नहीं है मैंपूल में आपको देखेंगे तो नहींने बोले बाहर के जाओ जो पेड़ है वहां पर जाके देखी आपको मिल जाएंगे और वह देखते दों मिल जाते हैं तो वह कदम का पेड़ नहीं था लेकिन सूर कदम के मिल गए तो नहीं फिर कदम की माला लेकिए सब्सक्राइब का मतलब का है और मौसाम के फल फूल आपको मिल जाएंगे यहां के जो पेड़ हैं वेकुंट के वह व्यक्ति हैं इसलिए आपसे व्यक्तिगत जवहार करते हैं इस अंसार में जो पेड़ हैं वो जड़ हैं मतलब जब को व्यक्ति बहुत ज़्यादा पाप करता है और उसे चेतना बहुत जब को बच्चा बहुत सतानी करता है क्लास में उसको सता दी आती है आप खड़े रहे यह पर लूंग के बार क्लास के बार खड़े रहे तो इन लोगों परिसमेंट मिलता आप खड़े रहे जो आधात्मी जगया जो वैकॉन्ट की पेड़े वो सबके सब सान तरस भक्त बतला भी भक्त आप बस यह है वो सोच्थे भवान इतने महान है तो हम उनकी सेवा कैसे कर सकते हैं लेकिन भक्तों की सेवा करते हैं कैसे सेवा करते हैं पुश्प देखे और फल देखे तो ऐस कि उसके बाद में जो दंपत्ती हैं वैकॉंट के हुँ क्या विवरान आता है कि वैवानिका सल लेना सरितानी सस्वत गायंती यत्र समला छपनानी भर्तु अंतर जले अनुविकसन मदुमाद वी नाम गन्वेना खन्यत दियो अपियने लाम छिपंताह जो जो पती-पत्नी है वहाँ विभु पत्ति नहीं रहते हैं तो चुछ समय के लिए दें लेकिन नहीं रहते हैं तो लोहान में रहने वाले जितने बी जो प्र मिल्ठ फिलोग मुंते हैं सब का परसण एक वे और फ्रियुक्त आवाद निहीं करता है इस संसार एक अरु और यांक बहुत आवाद नहीं निकलती यहां की बहुत आवाद आती है कि इसलिए से लोग उपर देखते रहते हैं रहे विमान की आवाज आ रहे हैं बल्कि हमारे भक्ताने बहुत ट्रेवल करते हैं वह काण में प्रावलम होगी है विमान की आवाज की वैसे लग्वक्वेंट की विमान है इनमें कोई दिक्कत नहीं है और हर किसी के पास एक विमान है पर्सनल ऐरूपले तो यह जो दंपत्ति मांखे पत्ति पत्री अपनी पूरी फैमिली के साथ वो लुग विमानों में घूमते हैं ऐसे गूँबते हैं वो quel गी रखते हैं बालकिया राते हैं तो प्रसंशाय चारते हैं अल्केंशंशनर में इस पता नियों से को सादन देखते हैं कि हमको इतरती ALL कि अपनी सुष्थी पति मेरे शिवा करे का ऑपनी मेरी सुष्थरे को सेवा करनेक Nepe आधाद्मिय जगत में सबके दर सेवा का भाव है वो भगवान की प्रसंशा करते रहते हैं और भगवान की प्रसंशा करते करते इतने ज्यादा आनंद में रहते हैं मादमी जो वहां के वरक्ष हैं तो पूल है मादमी लता कि वह सुगन्दे के वायू उनकी नाख में घूस्ती है उनको लगता है कि कि यह सुगंद मुझे नहीं चाहिए क्यों नहीं चाहिए कि यह सुगंद भगवान की सेवा मैं मन को नहीं जाने दे रही है कि अच्छी नहीं रखती है कि उनको एक उंचा आनंद मिल रहा है कौन सा आनंद मिल रहा है भगवान की सेवा का आनंद तो जो व्यक्ति को उंचा रस मिलता है तो इंद्री तृत्ति का रस अच्छा नहीं ड़ता है उसी तरह से अगर भक्तलों के जीवन में भगवान केंद्र होते हैं तब वो क्या कर सकते तब वो इंद्री तृत्ति की भावना को छोड़ सकते तो यह खत्वनार को कहते हैं जे देन ग्रहे खीरतन सुनी ग्रहेते गोलों के भाया जब भी में घर में अपने कांग ऑफिसे काम करके फिर वो हाइको अज़स थे जब वो अपने ऑफिस से काम करके घर में लौटते थे और वो सुन देते हैं हमारे बच्चे लोग कीवतन कर रहे हैं तो गोलोग गरहते गोलोग भया तो हमको लगी नहीं रहाता कि घर है यह क्या है गोलोग इंदा वन बन गए बहन की लोग चुदि करते हैं बहुं करते हैं तो घर घर नहीं रहता कैसा बन जाता है वेसे का मतलब क्या है फिर निता एंग्जाइटी मतलब जहां कोई के या फो फेर प्रांसफर ना कर दए या पता नी प्रमोशन को में काम टाइम पूरा होगे नहीं होगा बच्च तो नहीं जाएंगे तो भूत एक यह लेकिन वैकोंट मतलब जहां कोई नहीं है जहां कोई एंजाइटी नहीं है वह गर मन सकता है अगर घर में केंद्र क्या है भगवान की सेवा भगवान खीरतन यह अगर सेंटर है इसले गर साम के समय कुछ समय तक कि शीटन करना सिए साथ लेकिन के कौन है दमपती है उनके अगर मताई गया है वेकोंट की जो पक्षी है उनका विवर्ण आता है पारावितान ब्रत सारस चक्रवाका दातूरे हमसे सुकती तरी बरहिडामिया ओलाहलो विर्यमत्य चिर्मात्रमुच्चे ब्रंगादी के अधिकताम गायमाने तो अलग अलग वहां पर शीए हैं पारास शारस है चक्रवाक वहां पर है सुप मतलब तोता तितीरी वहां पर है इस तरह से अलग अलग और बढहिडिनाम अलमोर यह सब हैं है तो यह से वहां पर भी है और काफी कल्राव करते हैं और पक्षी कल्राव करते हैं किसके लिए या फिर कहा है लेकिन वहां के पक्षी कल्राव करते हैं लेकिन वह सब कल्राव बंद कर देते हैं जब उनको क्या सुनाई देता है भ्रंगा भ्रंगा का मतलब है अब अब भावरा जब गूंद्रें लगता है तो यह सारे के सारे पक्षी रुप्षुप होके भावरें की आवाज को सुनते हैं कि यह सुनते हैं क्योंकि भावरा के लिए अधरी कथा करता है ऐसा हरी कता कर रहा है ररे किस्ना इस तो एस आवाज रोती होगी तो भावरा वैसे भावरों की आवाज बढ़ी बहुत चल्सक्राब्द मधूर मीन दोतीए है तो हरी कथा सुनिमन को जादा में इसलिए वेकविंट में कोई कॉंपटीशन नहीं है कि संसार में कॉंपटीशन रहती है पक्षियों में बहुत अगधे जहरा करते हैं लेकिन और लोगों में कॉम्पिशन प्रॉट आएगा जब जब लगा देजिसेंटी है किसका प्रेवूशन होगा किसको ज़्यार अज्यादा सेलरी मिलेगी लेकिन जो भगवान का संसार है वहां पर कुंपिशन ही है सब लोग एक दूसरे से हरी कता सुनना चाहते है तो यह क्या है पर आंगे कि वहां के जो कि उनके वारे में आता है मंदार कुंद कुर बोट्पल चंप कार्ना पुनांग नांग बकुलांबुचे पारी जाता हा गंदे अर्चिते तुल्सिका भरनेन तस्या यस्मिस्ता पासुमन सोब हुमान यंति कि पुर्णार कुंद कुर्बोट्पल चंप कार्ना पुनार अमुजर कमल पाड़ी जात्स पाड़ी जात्स पाड़ी फूल अगर एक सेर में आता है तो पूरा सेर्व नहीं लएगा पुआने लगी यह अलालग पेड़ हैं वह अलालग सुगन देते हैं लेकिन गंधे अर्चिते तुल्सी का बहने ने तस्या जब यह तुल्सी को देखते हैं वह और तुल्सी गंद को सुनते हैं लोग यह साधारन जो लोग होते हैं वह तुल्सी की खुस्वी बिलिंग सुन पाते हैं लेकिन तुल्सी की सुगन्द भगवान को बहुत पसंद आती है तो तुल्सी की सुगन्द है कर है जो आध्याथ में करूणा करते हैं लेकन शेतमा के सीफियाती है आध्यात में शेतना हो जाती युद्वसी भगवान को पसंद है भगवान नमगतिक रहां त्करते हैं बहुतantly में जो ती माला तुलसी बहुत पसंद है और तुलसी ने बहुत अपिस्टा किये इसलिए भागवान तुलसी से इतना प्रेम दरते हैं और यह जो बड़े बड़े टोड़े हैं जिनके अंदर बहुत सुगंदे पुस्पोते हैं वह भी तुलसी को प्रणाम करते हैं इस तरह से आधादमिंग जगत में कोई भ्रेस नहीं है क्या रहे तुलसी में तो को फूल दिखनी रहा है फ्री तुलसी को इतना पुजिशन क्यों हमको पुजिशन क्यों नहीं मिल रही है वह लोगं के अंदर ग्रेस की भावना नहीं है एक दूसरी की भक्ती है उसका के लिए सब्सक्राइब कर सकते हैं इतरा से प्रक्राइब के विमानों का प्राइब नाता है कि अध्संग्विलम हरिपदानति मांत्रे द्रिष्टेट वैदूर मार कटहें में मैयर विमाने ये सांब्रहत कटिक्ता स्मितिसो बोख्या क्रिश्णात में नामने रदे आदे दर उत्सम आयादे इसकार मताते हैं यह संग्विलम हरिपदानति मांतरे से वैदूर मार कटहें में मैयर विमाने वह सूने के वने हैं कि उनकी अंदर अल्लग रत्न जड़त हैं कि यहां कि लिवानों से टिंट पड़के नहीं वने हैं और वैदूर वैदूर मड़ी हैं उसके मार कट मैंने इनके बनी हुए हैं तोगी इस संसारों मिलती नहीं है इनके रंग समय के साथ बदलते रहते हैं कि मन्यों की मने हुए हैं इस तरह कि विवानों में लोग घुंते हैं और वहां दे पूप यह साम ब्रहत कटी तटा स्मेते सोभी मुख्या वहां कि जो स्तुरी के वो इतनी सुन्दर है दिखके हम जो जुम से लिए लेकंगिन कृष्ण आत्म नाव महां लिए पुरस हैं इस तरह कोदें की कृष्ण उंकी आत्मा हैं जैसे हम लोग आत्मा हैं अपने आपको हम अलग नहीं कर सकते हैं या आत्मा से लग नहीं कर सकते हैं इसलिए वह संदर श्रिया भी पुरुसों को आकर्षित नहीं कर पाती है कुष्ण से और वग्ति और से लिए यसी उसे वहां पर पुरुसों रस्तरी हैं किंटू सब खुरुस्त रस्तरी और इसलिए विमान में बोलो दूबते हैं इनके वारे मता हुए है तो है दूब्लागि सुघ्वारे में बताते हैं वह तो है अलग पने तरह कि चरनारविंदम नीनामुजेन हरी सद्मनी मुक्त दोसा सम्लक्षतेस्पटके कुढ्ड उपेतेहिंनी सम्मार जतीव यद अनुब्रहने अन्ययदम उस्तरह वांगे भी उस्तरीय आया स्रीव उपनी वो किसके यसी सुन्दर है वो लक्षमी यसी सुन्दर है देखने में को ने यंक्ति चरनारविंदम और उनके अंदर कोई दोस नहीं है मुक्त दोसा हर तरह के दोस्ते मुक्त है और वह हमेशा भगवान का ध्यान अपनी वर आकरसत करने का प्रयास करती रहती है कि मैं ऐसी सेवा करूंगी कि भगवान मेरी वर आकरसत हो जाएं इसी तरह से भगवान परसंद हो जाएं कि ऺगए आए जो अनुपी जाएंशे मार्वल रिखती है और एकदम सुन्दर है कहीं भी कोई भू नहीं है पूस्तरे सिवरे भगवान के लिए से घंधी नहीं आप सार्फ पर fakult इस तरह से इस्तरियों का जीवान का एक ही रक्स होता है कि भगवान को किसी तरह से प्रसंद करना तो यह वैकुंड की इस्तरियां है कि स्वांदर अभिमान नहीं उनके अंदर सेवा का भाव है को और जो लख्ष्वी जी वहां पर है कि उनके बारे में आता है कि आपीशू विद्रों मत्तटास अमला मृताप्सू प्रेश्यान विता नजवने तुलसी भिरीशं अभ्याचती स्वलकं उन्नसम इक्ष्य वक्त्रम कि उच्छे सिताउं भगवते ती अमेतां गया च्छी वहांटी के लक्ष्वी जी लक्ष्मी जी क्या करती है तुलसी के उद्यान बनाती है उन्हों उद्यानों के सिवा करती है अब लक्ष्मी जी के बहुत सारे नौकर चाकर है कि इस अंसार में लोग देखते हैं लोगों के पास थोड़ा से धनाता है लोग नौकर नहीं रख लेते हैं कि जीवन में आराम चीए और जहां तक लक्ष्मी जी की बात आती है उनके नौकर चाकरों की कमी नहीं है पूरे वैकॉंट में उनके नौकर चाकर भरे हुए कि वह क्या करती है स्वयम तुलसी के वनों को उगाती है ताकि उससे क्या हो सके भगवान की सेवा हो सके भगवान चरणों में तुलसी उगरान करते हैं माला में तुलसी उगरान करते हैं इसे वह करती हैं और उन तुलसी के वनों में भगवान की सेवा करती हैं उनक ज्यान अंजलिस्थान बने हुए है सेवा करने कि वहां पर प्रशना आता है पूरा ध्यान उनका भगवान के उड़ रहता है तो फिर अपने देर्वाल कैसे करती है कि साधारंता स्थ्रियों की संदर दिखाई दें अच्छे सा अपना को डेकोरेट करें तो वह इस्षा भी कहां से आ रहे हैं रक्ष्मीनी से आ रही है स्थ्रियों गंद्र लेकें को क्या करती है कि वह बार बार जल की और जल में अपनी चली को देखती हैं और देखती है कि भगवान ने हमको सपरस्किया है हमको चुमल लिया है इसलिए हम कितने सुन्दर देख रहे हैं और हम इस तरह से अपने आपको सजाएंगे कि हम भगवान को और सुन्दर दिखाई दे तो अपना आज उनका डेकुरेशन है जो सजास्ती सवर्ती है वो सिर्फ किसले करती है मात्र भगवान को प्रसंद करने के लिए इस तरह से इंद्री तृप्ती की भावन नहीं नहीं है कि हमको समेशन लगना है नए हमको अब सुन्दर इसलिए लगना है ताकि भगवान हमको देखेंगे अपने अनद्ध प्रक्त हो है उसके नर्भी क्या है सिवा का भाव है तो यह स्वारन आता है और अगे जिस लोग है इस लोग पर उसके आंगे हम लोग देखते हैं प्रस्वाइब प्रस्वाइब अब तो एक ठीक है वेकुन ने तना सुन्दर है है जा सकते हैं जा सकते हैं अब कुछ लोग नहीं आ सकते हैं उसके वारे में अब्राणाता है यह ना वर्जन थी अधिक्रशनान वादाच छिन्वंति यह निविस्या अकुगता मतिग्नी यास्तुषृता हतब बगे निवरात सारस लोग के वारे में जानने में कोई स्ट्रेस्ट नहीं आजब वेकुन के बारे में जानने में इंट्रेस्ट नहीं है घार जilläनों का अधिया फ lanes XD नहीं है जों वह एचलों के बारे में जैसे लोगों के बारे मताifter उनके अंदर अन्य चीजों की और आकर सुनाता है इस मेंती निये कौन-कौन सी वो चीजे जो इस संसार के चीजे हैं और जो कहा ले जाने वाली हैं तमस्सु हंता जो व्यक्ति वो नरख ले जने वाली है उन चीजों बड़ा अनंद दाता है जो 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 आख गया किसको जूते की वीजे वरा अनंद दाता है था कि उसलिए जिनका इंट्रेस इस संसार में हो इस संसार में रहते और जिनका इंट्रेस भ़ग्वान में हो वह आगए दांद करिए पुप लिए बताया है तो दीवतागर्मी है वह मनुस्य जीवन चाहते हैं कि मनुस्य जीवन में व्यक्ति सत्त और विद्या इनको ग्रहन कर सकता है प्राप्त कर सकता है और संसार की मायों को प्राप्त कर सकता है से छूट सकता है कि मनुस्य जीवन में ना ज्यादा सुख है ना ज्यादा दुख है जब ज्यादा सुख होता है मालियांग एसी में बैटे हुए है पुर्सी में तो निम्हा जाती है भगवान का नाम लेना बड़ा मुस्किल है या भर कडी धूप है बहुत है पड़ी तो दो मन में भगवान का में या तो मनुस्य जीवन में ज्यादा सुक्तिकर सकते हैंदे कर सकते हैं ओ ई हुआ है उनको भगवार हुआ के बारे में सुनने से आनंद आता है अस्तोफ वाहराने लगते हैं वह लोग वह गुंट जाने के लिए लाइक हो जाते तो नाम को तभ भक्ति करते रहना है अपनी करते जब इस तरह से यह न का थे अधिनर आता है और पिर आंगली कठा आती है इस तरह से इस तरह से चत्तुस कुमार थे चारवचार कुमार लोग जाते हैं लेकिन भागवानों कुछ लीड़ा करनी थी इसलिए क्या करते हैं वह सब को महां देखते हैं परणाम करने लगते हैं लोग बोलते हैं यहां भगवान यह भगवान आंगे हैं लेकिन वह साथ में और आकरी द्वार में पहुंशते हैं वहां पर दो द्वार पर खड़े गए जय विजय को लगबाद समान आईउगे दिख रहे थे रहे थे लेकिन चत्तुस कुमारों को देखते हैं थोड़ा प्रसंद नहीं थे उनको लग रहा था है यहां पर आये कैसे हैं उनकी आठें थोड़ी लाल थी और तुम्हार लोग थे उनके अंदर तेरा मेरा जैसे कोई भावना नहीं थी इस तरह से क्या करते हैं वह सात्वें द्वार को भी प्रुवेस्ट पार करके प्रुवेस्ट करने का प्रयास करते हैं और थोटे बच्चों की तरह होने की कारण दिससे कामने पहले दो भी बताया के चतिस कुमारों के अंदर एक्षाथ ही कि हम लोग कैसे रहें आज जीवन ब्रह्मिशारी रहें कि वहां करेंगे या बड़े होंगे तो माय में भश जाएंगे पांच वर्स के बच्चे दिख रहे थे और पांच वर्स के बच्चे का नंगे भी घुमते रहते हैं तो इस तरह से निवस्ट्रों होके वह आज पास घुम रहेते लेकिन वह कैसे थे विली ताथ में तत्वान उनके अच्छात्कार था कि हम सरीर नहीं है मात्मा है लेकिन जय वेजय उनको रोग देते हैं यह देखके वो लोग गुस्सा हो जाते हैं चतिसकुमार पर उनके वारे मताइं इसलिए कि वह क्या हुए था मुझा नहीं को प्रवादत है काम जबागा का च्छोटा भाई पहले बड़ाई आता है फिर छोटा भाई आता है अगर्शुम्स पहले काम आता है और यह काम रूब जाता है उनके अंदर कामना थी जर्षन करना चाहते है इसको रोड़ दिया तो क्या हुआ फुरोध हागया है वो फोड़ित हो गया तो जय वजय को उन्होंने स्राब दिया क्या स्राब दिया अरे तुम लोगों को भगवान की सिवा प्रापता है रेकुंड के अंदर इस तनी उची पद्वी मिली है लेकिन विस्सां में सब तुमारा स्वभाव तो भक्त नाशा नहीं देख रहा है कि उपारे अन्दर स्थूरुत्रा का भाव देख रहे है इसलिए तुम लोग धोके बादो अधोंग भूंडी हो भक्त नहीं हो कि इसलिए कि तुम होगी हो तुम सुचते दूसरी लोग भूंग कर रहे हैं इसलिए तुम हम लोगों को अंदर जाने से रोख रहे हैं यहां के लोगों में और भगवानें बहुत अच्छा सामंजस है तो यहां किस चीज का भै तुम लोग बोल रहे हैं तुम द्वारपाल हो बैह है को भगवान को परिसान ना करें अरे जब भगवान और भक्तों में सामंजस है तो भैगी बात कहां से आती है कि इसलिए क्योंकि तुम सत्रू और मित्र में भ्याग देख रहे हो और तुम को स्राप देते हैं कि तुम भॉतिक जगत में जाओगे और उस जगत में जाओगे जहां काम प्रूद और लोग नातिन सत्रू दिखाई देते हैं इस तरह से चत्रू कुमार के अगर बढ़ते हैं वैस्टन अपराद कर देते हैं लेकिन जय विजय के करते हैं जय विजय आप देखते हैं तो ब्रामनों का स्राप लगाए तो बड़े भेवित हो जाते और उनसे च्वावाने रबते हैं और जय विजय कहते हैं आपने जो भी हमको स्राप दिया है उस स्राप को हमने ब्रहन करते हैं कि करनों के दिरके कहते हैं लेकिन आप हम पर करना का भाव उखाईए इसलिए हम अमारी एक ही आपसे अगर है कि भाले हम लोग बहुत ही जगत जाएं लेकिन भगवान को कभी भूले नहीं कि यह हमाने एक है कि आप जाने को तैयार है कि भूफाफ करने के लिए तैयार है लेकिन को नहीं भूलना चाहते हैं कि भूलते ही जगते में सबस्वाला कस्ट है वो कस्ट है भगवान को भूलने कस्ट इस तरह से जब आगरे करते हैं वह देखके चत्रुसकुमार उनका हिर्दय द्रवे पर जाता है कि अधिक कुमार का सुचते हैं वो सुचते हैं वह वैस्ट अपरात किया है वह अधिया है यह लोग तो भगवान के दास हैं चाहें तो वह स्राप को द्रण करने के इनको जब्यूत नहीं है अधिया नमटा है कि इनके अंदर अवस्टा यह हम पूर दे सकते हैं घंडव के अंधर हैं लेकिन वोड़ी क्या कर रहा है इंके अनुदर यह नमबरता है कि प्रतिकार नहीं कर रहे है अब मेरें सब्सुमायास नहीं कर रहे है मुझाने कि इन वैष्णों को देखकर उनके अंदर बननेकी इक्सा प्रकत होती है इसलिके हम भक्त के संबर्ख में आते हैं कब है हमारे अंदर भकती करने की इक्सा आती है बार्स के संबर्खत में नहीं आएंगा तो भक्ती करने इसाथ नहीं आएगी तो भगवान जब यह देखते हैं कि यह सब जहमेला चल रहा है वहाद लक्षमीनिय के साथ वहाँ पर आते हैं लक्षमीनिय साथ क्यों आते हैं लक्षमीनिय के सार इसलिए आते हैं कि लक्षमीनिय किरपा मिले लक्षमीनिय किरपा से थ Ав्यआय कि करड़ी है लक्षमीनिय की किरपा मिलेगे घृषव किरभ कर सकते हुए हृद कि ie का मिलती है किर्ष्ण प्रेम किसके पास है वो करादवाने की पास लक्समीजी की साथ महां पर आते हैं और चतुस कुमार जिन्होंने भगवान को मात हिदय में ही देखा था अब वह बहुत आरे भगवान आ रहे अपने भक्तों के साथ और भगवान की रूप को देखकर कितश कुमार बहुत आकरस्त हो जाते हैं तो यह आपना फूटो पहले भी लिखा आपको इस कुमार कैसे भगवान से आकरस्त होते हैं आपको दोबर लिखाते हैं पहले भागवान के रूप का विवरेण महां पर किया गया है उनका जो मुक्सा पूंगरूप से सांत था ऐसा नहीं थे बहुत जो मेरा चल रहा है तो उद्रूप नहीं था बहुत सांत थे आनद देने वाले थे उनके मुक्का दर्सन संसार में सचा देखने योग है और सब वह आसिरवाद दे रहे थे वह अपनी दृष्टी से सब के हिदा को छुर रहे थे उनका जो रंग है वो तो अमने से पहले वी बताए गहरी निये रंग के हैं भगवान उनका सीना है चात रहने का स्थान है जिसमें कमर बंद मंदा हुआ था गले में वजनती माला जिसके आसपास बहुत सारी मदु मक्यां गुंग रही थी घले में फिर सुन्दर सा एक हार भी था और कॉस्तूम बड़ी थी घले में उनका एक जो हाथ था वह गरोण जी की उपर था और दूसरे हाथ से कमर को घुमा रहे थे उनके जो का गर्थे वह मकर कुंडली कारण वह कान में जो बाले हैं वो क अगर जैसे देखते हैं साथ उसकी कारण गाल में क्या आ रहा है गाल में उसकी रूस नहीं आए जी रिफ्लेक्शन आ रहा था इसका गाल और बी सुन्दर दिख रहे थे नाक एकदम उठी हुई और सर पे एक सुन्दर समय कुछ था कि कि अब उनको देखते हैं दावान अगर्स्त होते हैं कि अ क्या होता कि अधर जाड़ा कि इस था त्व बाक्तों को अब हमने पार्स लों को कैंने की तुछ किया है कि उत्रशकार आप मानिस किया है तो वह बैढल उनके अंदर सा दुखी ओकर समाई आचना मांग रहें चैने भगवान दोनों दखते हैं नुस्कर करते हैं दोनों करते हैं सब्संतर सुझाइए और भगवान का रूप है वह भगवा भक्तों के कारण और भी सुन्दर हो जाता है भगवान का जो रूप है लक्षमी जी सुन्दर्त से ज्यादा बढ़के है भगवान की सुन्दर्त सारे देवता से पूझनी है जब कुमारं को देखते हैं देखते ही परणाम करने लगते हैं उनके चाहनों करते हैं तो समय के आउधे कुछ ऐसी चीज़ उते इसकर रहा भक्त बन जाते हैं करने लगता स्वाविवरेन चकार शोबां तेसां संचोब अक्षर जुसाम अभुचित्यतन्वों अज़़ान विद्धे नयन अस्यपदार विंद वाने चरंड कमल है कि उसमें तुलसी तो उसमाँ थे चंड़ों में तुलसी थी उससे वायू निकली जैसी उस वायू ने चट्विश कुमारों के नाकम प्रविश किया उनका आकर्षन भगवान से तो बढ़ गया कि जड़ ब्रह्म घ्यान और वहहनता था और उनका आकर्षन था ड़ों सब खतम हुगत बन गयों कि फिरली ईसके बाद धागवान नसे हो पहली कुली के माध्याइं से इस तरह से वह सांतर सब्सक्राइब करते हैं कि यह वही रूप है जो बड़े-बड़े योगी जिस रूप पर क्या करते हैं और भां घान करते हैं का बात्र कुमार लोग भगवान से अंब आ पाती पुरुषओं के समग से नहीं आते हैं है ile कि लेकिन हमने ब्रह्माजी सुना ता इसलिए हम लोग पहले नहीं दिख पा रहते आपको ऱे जो-जो-जो-श cachya सुना तो कि आप ऐसे दिखते हैं इतने सुन्दर है आज उसका हम को साक्षात कार हो गया है कि आप वैसे वह अ चुम मारी पिताजीने कुछ गरत नहीं बोलाता हुए हमीता हुप होगती ओंगें कि हम by आदे हैं तो हमार हमने थोड़ी ब़ध भक्तिकी िसके करन आप हमको तो बड़े बड़े जो तपस्वियें तो बहरागी है वो भी आपको तब ही जान सकते हैं जाब वो क्या करते हैं करते हैं और फिर वाण यह कोईते हैं नाते निकतम निकतम विटनयती अभीते प्रसादम कि वी अन्य दर्पित पहयं व्रुव उन्ने येस्ते ये अंगे तद अंगरी सरेना भवता कथाया की तन्य तीटे यससा को से लार सग्यां जो भक्त आपके चलणों में समर्केते हैं आनने वाले हैं वो आपकी कता में क्या लेते हैं हरी कता में बहुत आनंद लेते हैं बहुत आनंद आते हैं बोलते हैं बंद मत करिये हरी कता सुनाते रहे हैं उनको अगर संसार सागर पार करने का या मौक्त करने का मौका मिले वह उसको भी नहीं ग्रांट करेंगे और स्व सब्सक्राइब कर दिया है भडवानी पार्षकों को अगर आपको नरग बेजने हम तयार है लेकिन हम प्राथना करते हैं कि अगर आपकी सेवा में लगा रहे हैं हम जो भी बोले वह आपके बारे में और जो भी सुने आपके बारे में सुने हुआ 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 है लेकिन आपकी स्वक्ति आपकी सेवा और आपका गुर्णान हमेशे सब्सक्राइब इसलिए हम आपके रूप का दर्सन करके बड़े धन्य है और हम आपको प्रणाम करते हैं कि आपका रूप है आराम से दिखाए नहीं देता है लेकिन आप हमारे समक्स प्रकट हुए हैं इसलिए हम लोग पूल वोग संत्ष्ट हो गए हैं हुमारी द्रिश्टी और हमारा मन आप दोनों के दोनों तुर्प हो गए इसलिए भगवान हमको तुछ और नहीं चीए इस तरह से यह चित्रसकुमार भवान मी प्रसंचा करते हैं लेकिन मन में हमें से एक तूटी जा जाती है वह लगता है लेटा क्ष्ट होता है जोता है भगवान की भबतों का अनाधर कर दिए यह की भवान आंगे कैसे रिजूल करते हैं पूय उसुपो वह हम लोग अगले हफते सुनेंगे तब तक हम लोग पथा का नियुक्त अंत्राश्यमत भावतं की जये शील पौपाद की जये अब आते हम नंदे है